बिहार के बाद अब रुख करेंगे असम का, जो कि बाढ़ से बेहाल है। हम असम से लगातार बाढ़ की खबरें आप तक पहुंचा रहे हैं। असम के गोलाघाट से देखिए आशुतोष मिश्रा की ये रिपोर्ट।
गोलाघाट के उस गांव में हम पहुंचे हैं और ये पुष्पलाल का घर है और ऐसे न जाने कितने घर हैं इस गांव में जो सब कुछ फिलहाल पानी के भीतर समाये हुए हैं। अमूमन इन इलाकों में हर साल बाढ़ आती है और बाढ़ की वजह से अगर आप यहाँ घरों की बनावट देखें तो वो इसी तरह होती हैं जो ज़मीन से लगभग सात से आठ फीट दस फीट ऊंचे बनाए जाते हैं। वो इसलिए क्योंकि बाढ़ का सामना हर साल करना पड़ता है और अगर पक्के घर होंगे सामान्य तरीके से तो पानी में डूब जाएंगे। पानी का स्तर अगर असम की बाढ़ को देखें और यहाँ के जो लोग रहते हैं वो मानते हैं कि पानी का स्तर ये कम है, पानी इसके ऊपर भी जाता है। शहरों में घुटनों तक के पानी को लोग बाढ़ कहते हैं। असम में बाढ़ इस हद तक है कि सब कुछ डूबा हुआ है, लेकिन फिर भी लोग उसे सामान्य जिंदगी मानते हैं। यहाँ जिंदगी कितनी मुश्किल है इसका अंदाजा इससे दिखाइए कि ये बांस से बनाया हुआ घर है। घर के नाम पर यहाँ कुछ है नहीं, ये एक सीमेंट का खंबा है और बाकी सब कुछ बांस से बनाया हुआ है। और ऐसे ही जगहों पर जहां लोग रहते हैं, मुश्किलों में हैं, उन तक मदद पहुंचाना अपने आप में एक बड़ी चुनौती बन जाती है। लो लाइन इलाकों में असम में कई ऐसे लोग भी हैं जिनके पास अपनी नाव भी नहीं है और तब उनके पास सहारा होता है इस तरह से बांस से बनाए हुए नाव से अपने गंतव्य तक पहुंचने का या गांव में एक इलाके से दूसरे इलाके में जाने का। जाहिर है ये जोखिम भरा भी है, लेकिन ये हर साल की कहानी है। असम के गोलाघाट से संजय कुमार के साथ में आशुतोष मिश्रा, Aaj Tak.
नमस्कार, मैं हूं अंजना ओम कश्यप। हमें उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। लेटेस्ट खबरों के लिए यूं ही देखते रहिए Aaj Tak और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।